लास्ट लेक्चर में अपन ने देखा कि सब सरफेस के जो इक्विपमेंट है उनमें अपन ने पहला जो इक्विपमेंट था आपका वो था सेफ्टी वॉल्स, और सेफ्टी वॉल्स में अपने different different kind of जो सब सरफेस के सेफ्टी वॉल थे या सरफेस के सेफ्टी वॉल थे उनके बारे में देखा था। उनको क्यों रिक्वायरमेंट होता है या उनको क्यों लगाने की नीड होती है अपन को वेल पे इंस्टॉल करने की, उसके बारे में देखा था। देन उनके फंक्शंस देखे थे, देन उनके टाइप्स देखे थे और कौन से को क्या और कब यूटिलाइज करते हैं इसके बारे में देखा था। नेक्स्ट है अपना जो सब सरफेस का इक्विपमेंट है वो आपका है पैकर। ठीक है, तो पैकर के बारे में बात करते हैं कि पैकर अपन को क्यों रिक्वायर्ड होता है। ये क्या होता है, काइंड ऑफ कंप्लीशन, जो वेल कंप्लीशन होता है, मतलब वेल के अंदर कौन कौन से इक्विपमेंट लगते हैं, तो ये एक सब सरफेस का इक्विपमेंट है आपका। तो उसमें देखते हैं, Packer is a part of the completion equipment which seals the casing tubing annulus. अब जो मेनली पैकर आप इंस्टॉल करते हो उसका वर्क क्या होता है कि जो केसिंग है आपका और जो ट्यूबिंग है वेल के अंदर, जो आपका प्रोडक्शन ट्यूबिंग है एंड केसिंग है, उन दोनों के बीच का जो एनुलस है, यानी इन दोनों के बीच में जो गैप है उसको आइसोलेट करना या उसको फिल करना। ठीक है, तो अभी अगर अपना प्रोडक्शन सिस्टम है उसके बारे में अगर बात करते हैं तो अपन ने देखा था ये आपका रिजर्वर होता है, देन आपका वेलबोर होता है। ठीक है, ये प्रोडक्शन कॉन्डिट है आपका, देन आपका वेल हेड और आपका क्रिसमस ट्री होता है, then flow line and then जो भी ट्रीटमेंट फैसिलिटीज होती है, सरफेस फैसिलिटीज होती है, वहाँ पे आपका फ्लूइड जाता है। ठीक है, तो अपन देख रहे थे कि जो यहाँ पे ये इक्विपमेंट लगा हुआ है जिसको अपन यहाँ पे ऐसे देख पा रहे हैं, ठीक है, तो ये वो होता है आपका पैकर। और पैकर का मेन वर्क क्या हो रहा है कि आपका जो ये केसिंग है और ये जो आपका प्रोडक्शन ट्यूबिंग है, इन दोनों के बीच का जो एनुलस है उसको आइसोलेट करना। ठीक है, अभी देखते हैं कि अपन को इसकी क्या ज़रूरत है या क्यों रिक्वायर्ड है, what are the reasons upon packer install कर रहे हैं। ठीक है, तो रीजंस में फर्स्ट है आपका it provides an effective isolation of the casing tubing annulus from the produce fluid for the safety purposes. ठीक है, तो ये क्या करता है कि आज जो आपका केसिंग एंड ट्यूबिंग का एनुलस है उसको आइसोलेशन प्रोवाइड करता है, किससे, आपका जो प्रोड्यूस फ्लूइड है, जो आपका फ्लूइड प्रोड्यूस हो रहा है उससे। ठीक है, तो ये आपका सेफ्टी पर्पस के लिए है। क्यों है वो देखते हैं। Thus limiting the well control to the tubing at the surface. तो अगर अपन यहाँ पे देखते हैं जो आपका फ्लूइड अब प्रोड्यूस होगा, जैसे केसिंग एंड ट्यूबिंग का एनुलस है उसको आपने आइसोलेट किया है। ठीक है, तो जो फ्लूइड आपका है वो यहाँ से प्रोड्यूस हो रहा था केसिंग के अंदर जो आपने परफोरेशंस किए थे उसके थ्रू, तो आपका फ्लूइड किसके अंदर आया, पूरा वेल बोर के अंदर आया। और वेल बोर के अंदर जो केसिंग है और ट्यूबिंग है, अगर इन दोनों के बीच के एनुलस को अपन आइसोलेट नहीं करते तो सरफेस पे जो आपका फ्लूइड प्रोड्यूस होगा वो क्या होगा, ट्यूबिंग से भी प्रोड्यूस होगा, देन आपका जो ये एनुलस है केसिंग के ट्यूबिंग के दोनों साइड में, उससे भी प्रोड्यूस होगा, ठीक है। तो अपन क्या करते हैं कि इन दोनों को, ये वाला जो एनुलस एरिया है इसको आइसोलेट करते हैं सो that अपना जो वेल या जो भी फ्लूइड प्रोड्यूस हो रहा है उसको अपन एक कंट्रोल वे में प्रोड्यूस कर सकें, ठीक है, एक सेफ्टी पर्पस के लिए। अगर अपन कंट्रोल्ड वे में या ट्यूबिंग के थ्रू इसको प्रोड्यूस नहीं करते और आपका पूरा फ्लूइड केसिंग एंड ट्यूबिंग के एनुलस से भी प्रोड्यूस हो रहा है और ट्यूबिंग के थ्रू की थ्रू भी प्रोड्यूस हो रहा है, then क्या हो रहा है कि जो आपका बहुत ज़्यादा अमाउंट में फ्लूइड प्रोड्यूस होगा और हो सकता है उसको अपन उतने फ्लो को कंट्रोल नहीं कर पाए, सी, ठीक है। तो उसी पर्पस के लिए अपन क्या करते हैं, जो केसिंग एंड ट्यूबिंग का एनुलस है उसको अपन आइसोलेट करते हैं ताकि आपका फ्लूइड है ओनली ट्यूबिंग के थ्रू प्रोड्यूस हो सके, ठीक है। नेक्स्ट आपका पर्पस है इसका to isolate the casing from the corrosive fluids और हाई प्रेशर, ठीक है। अगर आपका फ्लूइड प्रोड्यूस हो रहा है और अपन ने बोला कि ये केसिंग एंड ट्यूबिंग का एनुलस है, यहाँ पे Packer आपने इंस्टॉल नहीं किया है, ठीक है, या इसको आइसोलेट नहीं किया, then क्या होगा कि जो अगर बाई चांस फ्लूइड प्रोड्यूस हो रहा है वो आपका कोरोसिव फ्लूइड है, मतलब उसके अंदर या तो एच टू एस गैस का अमाउंट ज़्यादा प्रेजेंट है या फिर आपका सल्फर कंटेंट प्रेजेंट है, तो उसकी वजह से जो आपकी केसिंग है वो क्या है, यहाँ से आपका डायरेक्टली फ्लूइड प्रोड्यूस होगा, then क्या होगा कि केसिंग क्या आपकी कोरोड हो सकती है, ठीक है, या फिर उस फ्लूइड का प्रेशर ज़्यादा है तो वो आपका केसिंग के ऊपर आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ से आइसोलेट करने की वजह से जो कोरोसिव फ्लूइड है वो आपके केसिंग के कांटेक्ट में नहीं आएगा, ठीक है। तो डायरेक्टली ट्यूबिंग के थ्रू प्रोड्यूस होगा, तो आपको इससे क्या हो रहा है कि केसिंग को आप प्रिवेंट कर पा रहे हैं, ठीक है। और क्यों करना चाह रहे हैं अपन केसिंग को प्रिवेंट, because अपन को पता है कि वेल के जो इक्विपमेंट है लाइक केसिंग है वो आप वन टाइम इंस्टॉलमेंट है, आप इनिशियली एक बार इंस्टॉल कर चुके हैं तो बार बार उसको चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। तो वो आपको प्रोटेक्ट करके रखना होगा, ठीक है, इन फ्यूचर के लिए। That's why अपन केसिंग को यहाँ पे कोरोसिव फ्लूइड से प्रिवेंट करके रखना चाहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है इसका to stabilize and control the flow from the pay zone. Pay zone से जो भी फ्लूइड आपको मिल रहा है उसको अपन क्या करें, स्टेबलाइज एक कंट्रोल्ड वे में प्रोड्यूस करें, ठीक है। उसके लिए भी आप आइसोलेट करते हैं या प्रोडक्शन आप जो आपका Packer है उसको इंस्टॉल करते हैं। नेक्स्ट है आपका in conjunction with an artificial lift system. कभी कभी आपका जब आर्टिफिशियल लिफ्ट सिस्टम यानी कि आप गैस लिफ्ट लगाते हैं या जेट पंप्स लगाते हैं, अब जो आर्टिफिशियल लिफ्ट सिस्टम होता है वो क्या होता है कि जनरली आप क्या करते हैं कि जब वेल में आपका फ्लो आना कम हो जाता है तो आप क्या करते हैं, वेल के अंदर गैस इंजेक्ट करते हैं, ठीक है। उसके अंदर ट्यूबिंग के अंदर वॉल्स इंस्टॉल करते हैं, जो आपका ये ट्यूबिंग है इसके अंदर जीएलवी लगता है यानी कि गैस लिफ्ट वॉल लगते हैं, और इनके थ्रू आप क्या करते हैं, जैसे आपने बोला ना क्रिसमस ट्री में इंजेक्शन फ्लूइड को इंजेक्ट करने के लिए अलग से एक विंग वॉल होता है, तो उसके थ्रू आप क्या करते हैं उस गैस को हाई प्रेशर के साथ इंजेक्ट करते हैं, सो that जो आपका अगर कोई फ्लूइड ऐसा है जिसकी डेंसिटी थोड़ी ज़्यादा है, ठीक है, ऑयल है उसका ज़्यादा थोड़ा सा डेंस है, ठीक है, तो वो यहाँ तक आ रहा है पर ऊपर लिफ्ट नहीं हो पा रहा है, तो आप उसकी डेंसिटी को रिड्यूस कर सकते हैं। कैसे, अगर उसके अंदर आप गैस को मिक्स कर दें तो।
तो उसकी डेंसिटी क्या होगी, रिड्यूस हो जाएगी, ठीक है। तो अपन क्या करते हैं, यहाँ से जीएलवी के थ्रू हाई प्रेशर गैस को इंजेक्ट करके उसको लाइट वेटेड कर देते हैं, ठीक है, या उसकी डेंसिटी को रिड्यूस कर देते हैं, उसकी वजह से आपका फ्लूइड यहाँ पे इजीली प्रोड्यूस हो जाता है, ठीक है। तो ये पार्ट होता है गैस लिफ्ट सिस्टम का, ठीक है। तो ये गैस लिफ्ट सिस्टम में भी आइसोलेशन के लिए या कंट्रोल के लिए, फ्लूइड कंट्रोल के लिए आप पैकर को इंस्टॉल करते हैं। देन होता है to selectively produce the multiple zones, ठीक है। अब आपके मल्टीपल प्रोड्यूसिंग जोन है, जैसे ये भी आपका रिजर्वर है एक यहाँ पे, जिसको अपर परफोरेटेड रिजर्वर या अपर रिजर्वर बोलते हैं या जोन वन बोल देते हैं। ये आपका जोन टू है जो प्रोड्यूसिंग जोन है, ये दोनों ही आपके फ्लूइड प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो ये क्या होता है कि जहाँ पे मल्टी वेल कंप्लीशन होता है, ये आपका काइंड ऑफ मल्टीवेल कंप्लीशन है जिसमें आपकी दो ट्यूबिंग्स लगी है, आप देख पा रहे हैं। आपका एक ये जोन है जहाँ से परफोरेशंस है, ठीक है। तो यहाँ पे आपने क्या Packers इंस्टॉल किए हैं सो that यहाँ का फ्लूइड यहाँ पे मिक्स नहीं हो, ठीक है। हो सकता है दोनों जोन का जो अलग-अलग अपन प्रोडक्शन अलग-अलग टाइम पे लेना चाह रहे हैं या प्रोडक्शन लेना चाह रहे हैं वो दोनों फ्लूइड मिक्स ना हो, ठीक है। तो अपन क्या करते हैं कि यहाँ से फ्लूइड डायरेक्ट यहाँ से आइसोलेट किया आपने एनुलस, तो फ्लूइड पूरा आपका ट्यूबिंग के थ्रू सरफेस पे प्रोड्यूस हो जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट जो आपका ये वाला जोन है, तो यहाँ से जो फ्लूइड आएगा वो आपका ये जो आपने अलग से ट्यूबिंग इंस्टॉल करी है उसके थ्रू प्रोड्यूस हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या, जब आपको मल्टी, मल्टीपल जोन से प्रोडक्शन लेना है और आपको प्रोडक्शन जो फ्लूइड है वो डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ है या डिफरेंट डिफरेंट उसका वैरायटी है या कंपोजिशन उसका डिफरेंट है और अपन उसकी मिक्सिंग नहीं चाहते हैं, ठीक है। और एक टाइम पे दोनों ही रिजर्वायर से अपन प्रोडक्शन लेना चाह रहे हैं तो अपन ऐसे पैकर को यूज करके आइसोलेट करके प्रोडक्शन ले सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका सेलेक्टिव स्टिमुलेशन बिकम्स फिजिबल, मतलब कि uh, जब आपको सेलेक्टिवली, यानी कि जैसे ये आपके अलग-अलग जोन हैं, ठीक है, इन दोनों में मुझे नहीं सेलेक्टिवली करना है, जैसे इस जोन में मुझे uh, आपका स्टिमुलेशन नहीं करना है। स्टिमुलेशन क्या होता है, वेल स्टिमुलेशन, यानी कि जब आप uh, वेल आपका ड्रिल करते हैं, ठीक है, तो ड्रिल करते हैं, वाइल ड्रिलिंग क्या होता है कि जब आपने मड इन्वेजन पढ़ा होगा, ठीक है, तो मड इन्वेजन में क्या होता है कि जो आपने ड्रिलिंग फ्लूइड यूज किया था उसमें क्या होता है कि जो मड वाला पार्ट होता है वो तो यहाँ पे जहाँ पे पोरस एंड परमेबल जोन आएगा वहाँ पे क्या होगा, मड केक बना लेगा अंदर वेल की वॉल के वॉल के अंदर, ठीक है। और जो आपका फ्लूइड पार्ट है वो क्या होगा, धीरे धीरे से जो वेल का नियर बाई एरिया उसके अंदर चला जाएगा और उसकी वजह से उसके साथ छोटे-छोटे पार्टिकल्स जो आपके फ्लूइड में आपने बेराइट यूज़ किया था या फिर आपने बेंटोनाइट यूज़ किया था उसका पार्ट भी जाएगा। तो उसकी वजह से क्या होता है, छोटे-छोटे सॉलिड्स जाएंगे और उसकी वजह से जो वहाँ पे परमेबिलिटी है नियर वेलबोर के एरिया में उसको क्या करते हैं, ब्लॉक कर देते हैं, ठीक है। तो उस परमेबिलिटी को वापस रीगेन करने के लिए, ठीक है, वो परमेबिलिटी खत्म हो गई है, परमेबिलिटी यानी कि आपका फ्लो नहीं आ पा रहा है, चैनल्स थे जो धीरे-धीरे थोड़े से ब्लॉक हो गए हैं ड्रिलिंग की वजह से, ठीक है, तो आप क्या करते हैं उसको वापस रिपेयर करते हैं परमेबिलिटी को, ठीक है। तो आप क्या करते हैं, वेल स्टिमुलेशन करते हैं और वेल स्टिमुलेशन में आप क्या करते हैं, काइंड ऑफ यहाँ पे एसिड को एक बार वॉश करते हैं, यानी एसिड का फ्लो करवाते हैं, जिससे जिस टाइप का आपका कंटेंट वहाँ पे या सॉलिड्स गए हैं उनको डिजोल्व कर दे एसिड, ठीक है। तो उससे क्या होता है कि जो परमेबिलिटी के चैनल्स ब्लॉक हुए थे वो वापस आपके ओपन अप हो जाते हैं, ठीक है। और आपकी जो वेल की परमेबिलिटी पहले थी वापस रिजर्वर की वो वापस मिल जाती है आपको, ठीक है। तो उसमें आप सेलेक्टिवली जिस जोन को आपको स्टिमुलेट करना है आप उसको कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा wireline and down hole operation become possible. आपको अगर वाई लाइन के थ्रू डाउन होल में कुछ भी ऑपरेशन परफॉर्म करने हैं वो आप कर सकते हैं। उसके अलावा hold and annular well killing fluid, जब वेल किल करते हैं, जब आपका ब्लो आउट हो जाता है तो वेल का किलिंग का प्रोसीजर आपने देखा होगा जिसमें दो अलग अलग मेथड्स थे। तो उसमें अगर किल फ्लूइड को मुझे होल्ड करके रखना है इस एनुलर स्पेस में, ठीक है, तो आप यहाँ Packer के ऊपर इसको पूरा होल्ड करके इसको Packer रख सकता है, ठीक है। तो ये थे रीजंस किसी भी वेल में Packer को क्यों इंस्टॉल करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, अब जो Packer है उसको डिफाइन कर क्या कैसे करते हैं, मतलब जो उसके अंदर कौन कौन से कंपोनेंट होते हैं, कौन सी ऐसी चीजें होती है, उसके अकॉर्डिंग अपन इसको डिफाइन करते हैं। It's first है इसका सेटिंग मैकेनिज्म। सेकंड सेटिंग मतलब कि आपका जो Packer है उसको आप सेट कैसे कर रहे हैं, मतलब कि आप हाइड्रोलिक प्रेशर देके सेट कर रहे हैं या उसके ऊपर टेंशन क्रिएट करके उसको सेट कर रहे हैं या उसके ऊपर कुछ कंप्रेशन या वेट प्रोवाइड करके उसको सेट कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट है सीलिंग मैकेनिज्म, मतलब उसके अंदर जो सीलिंग सीलिंग जो सील करने के लिए आपने कंपोनेंट यूज किया है वो किस टाइप का है, उसकी सीलिंग मैकेनिज्म क्या है, उसके according its tubing to packer connection, tubing and packer का कनेक्शन क्या है, then it's रिट्रीवेबिलिटी, ठीक है, यानी कि आप उसको रिट्रीव कर पा रहे हैं मतलब या नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग आप बेसिकली Packer को डिफाइन करते हैं। नेक्स्ट अपन देखते हैं कि ट्यूबिंग को ट्यूबिंग टू Packer कनेक्शन है which can be done in one of the three ways, मतलब कैसे आप उसको परफॉर्म कर सकते हैं। फर्स्ट आपका ट्यूबिंग is latched, tubing आपकी लैच्ड है या फिक्स्ड है on to the on to the packer, मतलब ट्यूबिंग और जो आपका Packer है उन दोनों को आपने सेट कर दिया है, उसके बाद ट्यूबिंग के अंदर कुछ भी आप मूवमेंट नहीं कर सकते, उसको मूव नहीं कर सकते, ठीक है। और जो आपका ट्यूबिंग है उसको आपने लैंड किया है अलाउिंग ए लिमिटिंग मूवमेंट। इसका मतलब क्या है कि जब आपका Packer सेट कर रहे हैं तो आप क्या करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल इसमें बात कर रहे हैं, ये आपकी ट्यूबिंग है, ये आपने यहाँ से वायरलाइन के थ्रू Packer डाला है, तो इसको क्या करते हैं आपने यहाँ पे रखा है और इसको धीरे धीरे इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करना है तो आप क्या करते हैं, लिटिल बिट इसको फिक्स करने के लिए आप कर सकते हैं कि हल्का सा ट्यूबिंग को रोटेट करें, इस ट्यूबिंग को रोटेट करें जिसकी वजह से यहाँ पे फिक्स्ड हो जाए, ठीक है।
तो ये आपकी फिक्स करने की या सेट करने की मैकेनिज्म के अकॉर्डिंग, जिसमें ट्यूबिंग को आप मूवमेंट करवा के फिक्स कर रहे हैं या वो ट्यूबिंग के साथ परमानेंटली फिक्स्ड हो गया है जिसको आप बाद में रिट्रीव नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग आप पैकर को रिट्रीव कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग दो टाइप के पैकर होते हैं। एक होता है आपका परमानेंट परमानेंट पैकर, दूसरा होता है आपका रिट्रीवेबल पैकर, ठीक है। रिट्रीवेबल मतलब उसको कि वायर लाइन्स के थ्रू ही आप इंस्टॉल करेंगे, मतलब कुछ वायर लाइन्स ऑपरेशन जो वायर लाइन्स होगी उसके थ्रू आप इंस्टॉल करेंगे, देन आप उसको वापस जब आपको रिक्वायर्ड नहीं है तब आप उसको रिमूव भी कर सकते हैं, ठीक है। और परमानेंट पैकर है जनरली वो प्रोडक्शन पैकर होते हैं, मतलब पूरे लाइफ लॉन्ग के लिए वेल के अंदर इंस्टॉल होते हैं। अगर उनको इन केस आपको रिमूव करना है देन आप इसको मिलिंग ऑपरेशन आपको परफॉर्म करना पड़ेगा, ठीक है। या हो सकता है आपको ट्यूबिंग भी रिमूव करनी पड़ेगी, उसके बाद ही आप पैकर को रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं आपका जो पैकर है उसको मेनली अपन क्लासीफाई करते हैं, वो आपका मैकेनिकली सेट पैकर होता है, उसके according hydraulic set packer and permanent packer, जिसके बारे में अपन ऑलरेडी बात कर चुके हैं, ठीक है। अब जो पैकर होता है उसके कौन-कौन से कंपोनेंट्स होते हैं और पैकर आपका विजिबल कैसा होता है, ठीक है। आप देखते हैं तो अगर थ्री डी में या नॉर्मली उसको देखेंगे तो ये आपका पैकर होगा, ऐसा विजिबल होगा। इसको ट्यूबिंग और जो केसिंग का एनुलस होगा उसके अंदर आप सेट करेंगे, ठीक है। अगर अपन इस डायग्राम में देखेंगे तो उसके मेन कंपोनेंट होंगे वो क्या होगा आपका, ये इसकी लॉकिंग रिंग होगी और मैंड्रल होगा, मतलब ये जो पार्ट है इसकी वजह से ही वो ट्यूबिंग के वहाँ पे जाके लॉक होगा, ठीक है। ये स्लिप्स हैं, ये क्या करेगी, जो साइडवेज में आपकी ये स्लिप्स लगी हैं वो क्या करेगी, ट्यूबिंग के साइड में और केसिंग के साइड में लगेगी, जिसकी वजह से वो सेट हो सके, ठीक है। ये आपका कोन है, ये आपका सील है जो मतलब कि वहाँ पे आइसोलेशन प्रोवाइड करने का काम करेगा, ये इसका इनर मैंड्रल है, ठीक है। तो ये पैकर के मेन कंपोनेंट्स होते हैं। नेक्स्ट अपन देखते हैं mechanical set packer. Mechanical set packer is a single string retrievable casing packer, यानी कि आपका ये ओनली सिंगल स्ट्रिंग के साथ ही लगेगा। जो मल्टीपल कंप्लीशन वाला अपन ने देखा था वो यहाँ पे आप मैकेनिकली सेट पैकर है उसको मल्टीपल कंप्लीशन के लिए नहीं यूटिलाइज कर सकते, ठीक है। और रिट्रीवेबल है मतलब कि आप इसको आपका जब काम हो जाए या जो भी ऑपरेशन आपको वेल में परफॉर्म करना है, ठीक है, वो परफॉर्म होने के बाद आप उसको रिट्रीव भी कर सकते हैं, वापस उसको निकाल भी सकते हैं, ठीक है। It sets and retrieves mechanically, ये सेट भी आपके मैकेनिकली होगा और रिट्रीव भी वापस मैकेनिकली होगा, ठीक है। It is basically used as a service packer in different operation, मतलब इसको as a service packer use करते हैं कि जब आपको कोई ऑपरेशन पर्टिकुलरली वेल में परफॉर्म करना है, ठीक है, तो आप पैकर को इंस्टॉल कीजिए, देन वापस आपका जो ऑपरेशन परफॉर्म करना था वो हो गया है, देन आप उसको रिमूव कर सकते हैं, ठीक है।
तो अगर वेल में आपको लेयर वाइज टेस्टिंग करनी है, जैसे अपन ने देखा कि मल्टीपल कंप्लीशन थे, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट अपन ने देखा था कि डिफरेंट डिफरेंट जोन है, ठीक है, जैसे यहाँ पे एक प्रोड्यूसिंग जोन है जिसको एक लेयर कंसिडर कर सकते हैं अपन, और दूसरी आपकी ये आपका रिजर्वर है जिसको अपन दूसरा लेयर कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है। अगर मुझे लेयर वाइज टेस्टिंग करनी है, मुझे पर्टिकुलरली हो सकता है कि इस वाले प्रोड्यूसिंग जोन को टेस्ट करना है, ठीक है, तो आप इस पैकर को यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका स्क्वीज सीमेंटिंग। स्क्वीज सीमेंटिंग क्यों करते हैं अपन ऑलरेडी देख चुके हैं कि जब स्क्वीज सीमेंटिंग की कब रिक्वायरमेंट होती है और कौन-कौन से ऑपरेशन आप परफॉर्म करते हैं स्क्वीज सीमेंटिंग में। तो अगर आपको कहीं पे स्क्वीज सीमेंटिंग परफॉर्म करनी है तब आप मैकेनिकली सेट पैकर यूज कर सकते हैं। उसके अलावा वेल स्टिमुलेशन आपको कहीं पे करना है, जो अपन बात करी थी कि जो नियर वेल बोर परमेबिलिटी डैमेज हो रहा था उसको रिपेयर करने के लिए एसिड वगैरह इंजेक्ट करना है। टू फाइंड द इंजेक्टिविटी, यानी कि जो रिजर्वर है उसके अंदर आपको फ्लूइड आपका इंजेक्ट हो पाएगा या नहीं, उसको इंजेक्टिविटी टेस्ट करना है तो आप पैकर ये मैकेनिकली सेट पैकर यूज कर सकते हैं। To find the casing leakage, casing के अंदर कुछ भी लीकेज है तब आप क्या करते हैं पैकर यूज करके उसको टेस्टिंग कर सकते हैं कि उसके अंदर कोई भी लीक है या नहीं है, ठीक है। तो ये पर्पस थे मैकेनिकली सेट पैकर को यूज करने के। मैकेनिकली सेट पैकर जो सेट होते हैं वो या तो जो आपका पैकर है उस पर कंप्रेशन फोर्स प्रोवाइड कर करके आप सेट कर सकते हैं, या उस पर टेंशन क्रिएट कर करके, या फिर आप रोटेटिंग द स्ट्रिंग यानी कि आप ट्यूबिंग को रोटेट करके सेट कर सकते हैं, ठीक है। जो आपका कंप्रेशन सेट पैकर होता है उसको generally wet set mechanical packer भी बोलते हैं या फिर टेंशन सेट भी बोलते हैं। अब इनको जो सेटिंग मैकेनिज्म होता है उसका रिवर्स अगर प्रोसीजर करेंगे तो वो उसका रिट्रीवेबल या उसका अनसेटिंग प्रोसीजर होगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आपको मैकेनिकली कोई पैकर सेट करना है तो अपन ने बोला कि ये जो ट्यूबिंग है ये आपने वाई लाइन के थ्रू यहाँ पे पैकर रन किया, फिर आप ट्यूबिंग को हल्का सा रोटेट करते हैं जिसकी वजह से उसके स्लिप्स या कॉन्स बाहर आते हैं और वो यहाँ पे सेट हो जाते हैं, ठीक है। उसके अलावा अगर आपको अगर आपको उसको वेट प्रोवाइड करके उसको सेट करना है तो आप क्या करेंगे कि यहाँ से कुछ वेट प्रोवाइड करेंगे जिसकी वजह से इसके ऊपर कंप्रेशन फोर्स क्रिएट होगा और उसकी वजह से जो इसके अंदर की सीलिंग एलिमेंट है या जो सील है इलास्टोमर है वो यहाँ पे ओपन अप होगा और उस पर वेट प्रोवाइड करेंगे तो उसके स्लिप्स या कोन जो हैं वो यहाँ पे बाहर निकल के यहाँ पे सेट हो जाएँगे, ठीक है। या फिर उस पर टेंशन क्रिएट करने की वजह से अगर उस उसके स्लिप्स या कोन्स बाहर आते हैं और उसकी वजह से सेट होते हैं तो वो वैसे सेट कर सकते हैं आप पैकर को, ठीक है। और अगर आपको रिट्रीव करना है, पैकर को वापस रिमूव करना है या उनकी उसकी अनसेटिंग करनी है, देन आप क्या करते हैं कि इसको सेट करने के लिए जो आपने प्रोसीजर किया था उसका एकदम ऑपोजिट प्रोसीजर आप करेंगे तो वो उसकी अनसेटिंग कर देगा, ठीक है, वो वहाँ से रिलीज हो जाएगा आपका पैकर।
नेक्स्ट है आपके टेंशन, जो टेंशन सेट पैकर होते हैं वो आपके इस तरह से विजिबल हो गए, ठीक है। ये आपका पैकिंग एलिमेंट होगा, ये इसका कोन होगा, ये इसके स्लिप्स होंगे, ये यहाँ पे इसका मैंड्रल होगा। और जो आपका कंप्रेशन सेट पैकर होता है उसके अंदर एक फ्लूइड बाईपास के लिए सील होता है, ठीक है। तो ये आपका कभी-कभार क्वेश्चन हो सकता है कि जो बाईपास सील वाले, जो Packers होते हैं वो कौन से होते हैं, वेट सेट होते हैं या टेंशन सेट होते हैं या कंप्रेशन सेट होते हैं। तो ये आपका आंसर होगा कि वो कंप्रेशन सेट पैकर होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका hydraulic set packer. Hydraulic set packer का सेटिंग मैकेनिज्म ये होगा कि हाइड्रोलिक यानी कि आपने फ्लूइड यूज करके या फ्लूइड के प्रेशर को यूज करके उसको सेट किया है, मैकेनिकली उस पर टेंशन क्रिएट करके या उस पर वेट प्रोवाइड करके आपको आपने उसको सेट नहीं किया है, ठीक है। तो इसमें क्या करते हैं कि आप जितना भी रिक्वायर्ड, जो ट्यूबिंग है उसको प्रेशराइज करेंगे at required pressure differential at the packer against a wire line, installed blanketing plug, या इस, ये अपन देखेंगे ब्लैंकेटिंग, ब्लैंकिंग प्लग क्या होता है या पंप आउट प्लग क्या होता है, ठीक है। तो ये आप पहले सेट करते हैं नीचे ताकि आपका फ्लो है उसको आप वेल को पूरा क्लोज कर सकें डाउन होल में, then आप पैकर को सेट करते हैं, ठीक है। तो आप क्या करते हैं कि एक पर्टिकुलर प्रेशर डिफरेंशियल ट्यूबिंग पे क्रिएट करते हैं जिसकी वजह से आपका ये पैकर सेट होता है, ठीक है। अगर इसको रिलीज करना है तो उसके लिए आप क्या करते हैं कि जितना जो पैकर है उसको अनसीट करना है, यानी उसको जो सीट किया था या उसको सेट किया था उसको रिमूव करना है, ठीक है, उसको रिट्रीव करना है। तो आप क्या करेंगे, pulling the tubing until tensional strength, strength is sufficient to shear the pins और rings which are calibrated versus a tension on the tubing that is greater than and tension that may be reached during the production. इसका मतलब ये हुआ कि जब आप पैकर को रिलीज करना है तो आपको ट्यूबिंग को पुल करना पड़ेगा, कब तक, जबकि उसके अंदर एक सफिशिएंट, जो टेंशनल स्ट्रेंथ है वो क्रिएट हो और उसकी वजह से जो शेयर पिंस हैं वो वहाँ से रिलीज हो जाए, ठीक है। और जितना आपको उस पर टेंशन आपका ड्यूरिंग प्रोडक्शन उस पर लग रहा है पैकर पे, जिसकी वजह से वो वहाँ पे सेट रह रहा है, उससे ज़्यादा टेंशन क्रिएट करेंगे तब वो वहाँ से रिलीज हो जाएगा, ठीक है। तो ये थे आपके different different kind of packers और पैकर का क्या यूटिलाइजेशन था और उसको क्यों यूज़ कर रहे थे और कौन से पैकर को अपन कहाँ पे यूज़ कर रहे थे।